मधुबनी Khirhar थाना क्षेत्र के कसेरा गांव के रहने वाले ठेला चालक मोहम्मद हलीम के हत्याकांड मामले में एक महिला को बासोपट्टी थाना पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने एक महिला को विधिवत रूप से गिरफ्तार कर मंगलवार को न्यायिक हिरासत में भेजा। मालूम हो कि मृतक की पत्नी सगीरा खातून ने विगत 18 जून को ही लिखित आवेदन देकर बासोपट्टी थाना में प्राथमिकी दर्ज करवाई थी। इस मामले को बासोपट्टी थाना प्रभारी अरविंद कुमार ने गंभीरता से लेते हुए अपराधी को पकड़ने के लिए अलग अलग जगहों पर छापेमारी शुरू कर दी। मिली जानकारी के अनुसार इसी छापेमारी के दौरान एक महिला अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया गया। थाना प्रभारी अरविंद कुमार के नेतृत्व में यह कार्रवाई की गई है। महिला से पूछताछ के दौरान और भी कई अन्य व्यक्ति शामिल होने की बात कही गई है। पुलिस अन्य जगह पर छापेमारी कर रही है। इस संबंध में जानकारी देते हुए थाना प्रभारी अरविंद कुमार ने बताया कि मोहम्मद हलीम की हत्या के मामले में एक महिला को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। साथ ही उन्हें यह भी कहा है कि इस मामले से जुड़े सभी अपराधियों को पकड़ने के लिए बासोपट्टी थाना पुलिस लगातार छापेमारी कर रही है। साथ ही बासोपट्टी थाना प्रभारी अरविंद कुमार ने यह आश्वासन देते हुए कहा कि हत्यारे बख्शे नहीं जाएंगे, जल्द से जल्द सभी अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे चैनल RG Bihar News के साथ। और हाँ, अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द कर ले। धन्यवाद।